Hello, welcome to Ken Studies. Daily current affairs का MCQ में जो हम डिस्कस करते हैं उसमें आज हम 20th September का MCQ देखेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, the National Security Act came into force in. तो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट जो है वो आपका 1980 में आया गया, लाया गया, उसको पास किया गया, यानी कि उसको एग्जिस्टेंस में लाया गया। ये देखो क्या है ना कि किसी को 12 महीने तक उसको जेल में डाल करके रखने का ये तरीका है। और ये बहुत लोगों पे जो भी हैं, जो एक तरह से ना जो सरकार के विरोध में जा रहे हैं, कुछ उस ढंग से कर रहे हैं, तो उनको डाल दो। अब डाल दोगे तो उसमें बेल वेल मिलना नहीं है, बहुत हाई कोर्ट ही उसको दे सकती है। तो उसमें अभी क्या हुआ कि मध्य प्रदेश में एक आदमी को, बहुत सारे लोगों को बंद किया जाता है, उसमें से क्या किया गया कि उनको बंद कर दिया गया जेल में। तो वहां के हाई कोर्ट ने, जो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने कहा इनको छोड़ने के लिए, तो जो मजिस्ट्रेट जिसके आदेश पे वो बंद हुए थे, तो उसने कहा कि कहीं ना कहीं मैं मीडिया ट्रायल, जो मीडिया ट्रायल आज के डेट में चल रहा है ना, कि जैसे रिया चक्रवर्ती का जो चल रहा है और ये सारी चीजें, तो उसके प्रेशर में आकर के उसने लगाया, तो ये इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट है sedition act is dealt under. Sedition act यानी कि राजद्रोह का मुकदमा। तो सेडिशन एक्ट जो आपका है सेक्शन 124 ए ऑफ आईपीसी, ये अभी जो आपके संजय सिंह हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं संजय सिंह, तो वो आम आदमी पार्टी के, तो यूपी गवर्नमेंट ने उन पर डिफरेंट चार्जेस लगाया है, उसमें से एक चार्ज ये भी है सेक्शन 124 ए ऑफ आईपीसी यानी कि सेडिशन एक्ट। नेक्स्ट है which country has oldest surviving parliament building in the world. Worlds के जगह वर्ल्ड कर दो, ठीक है ना। तो ये इस वजह से ये आया चर्चा में कि जो अभी हमारा जो पार्लियामेंट का हमने कुछ क्वेश्चंस पहले डिस्कस किया था कि जो टाटा ग्रुप ने, टाटा ग्रुप ने डाला है कि 861 समथिंग करोड़ में हम इस बिल्डिंग को, यानी कि नया जो बिल्डिंग बनेगा वो बनाएंगे। और जो इंडियन पार्लियामेंट का जो प्रेजेंट बिल्डिंग है वो 1927 में बनके तैयार हो गया था। तो 1927 में बनके तैयार, या इसका मतलब है कि अभी 100 इयर्स भी पूरा नहीं हुआ है। तो कुछ लोगों ने बोला कि ये चूंकि बिल्डिंग पुराना हो गया है, इस वजह से हमें नया बिल्डिंग चाहिए। तो लोगों ने जो अपोजिशंस वगैरह थे, कुछ लोगों ने ये बताया कि ऐसा नहीं है कि इंडिया का यहाँ बहुत सारे, जैसे जो इसमें से सबसे पुराना है जो आइसलैंड का बिल्डिंग है जो नाइनटी नाइन हंड्रेड थर्टी, 930 यानी कि थाउजेंड ईयर्स प्लस हो गया है तब वो चल रहा है। ये आपका यूएस का 200 प्लस हो गया, फ्रांस का 300 प्लस हो गया है, इटली का उससे अधिक हो गया है आपका, ठीक है, तो इटली का 400 प्लस ईयर्स हो गया। तो जब कोई थाउजेंड प्लस ईयर हो गया, कोई 400 ईयर्स, कोई 300, कोई टू ईयर हंड्रेड ईयर्स, तो ये चीज का है। तो इस वजह से आइसलैंड का जो ये है वो बिल्डिंग सबसे पुराना है। उसमें उसका जो नेम है अल्पिंगी, उसको भी कहते हैं अल्पिंगी या अल्थिंगी, अल्थिंगी या अल्थिंग, उसका नेम है, तो ये आपको जानना चाहिए। नेक्स्ट है programme Vaibhav is being implemented by, तो प्रोग्राम वैभव जो है department of science and technology के द्वारा इंप्लीमेंट किया जा रहा है। वैभव का ये मतलब है आपका वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, यानी इसका फुल फॉर्म है वैभव। तो ये वन मंथ का एक प्रोग्राम चल रहा है कि एनआरआई जो साइंटिस्ट हैं उनको एक प्लेटफॉर्म में लाने का कि जो चीजें हैं इंडिया में, जो इंडिया के डेवलपमेंट में, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट में उनसे आ, उनका योगदान आ, हमारे लिए लिया जाए। तो इसका डी है। नेक्स्ट है arm forces special power act AFSPA was imposed in Jammu and Kashmir in which year. तो ये आपका जम्मू एंड कश्मीर में 1990 में, यानी कि इस बार जो है 30 इयर्स सितंबर में ही लागू किया गया था। तो सितंबर में 30 इयर्स आपके पूरा हो रहे हैं, तो ये चीजें आपको जानना चाहिए। और इन द सेंस इंडिया में जो सबसे पहले जो लगाया गया था वो 1958 में आपके नागालैंड एरिया में, तो ये है। नेक्स्ट आपका consider the following statements about Rabindra Sarovar. It is an artificial lake, सही है। It is located in Kolkata, south Kolkata में है, दोनों स्टेटमेंट सही है। सी ये इस वजह से चर्चा में है कि जो छठ जो पूजा होता है तो बिहार, ये आपका झारखंड, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश और बहुत जगह लोगों, जहां जहां बिहार के लोग हैं तो बहुत जगह दिल्ली वगैरह में भी आजकल अच्छा खासा होता है। तो जो वहाँ के म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने ये प्रपोज किया था कि जो यहाँ है इस तालाब में, यानी कि रविंद्र सरोवर है जो आर्टिफिशियल लेक है, वहाँ छठ का अनुमति दी जाए। लेकिन जो आपका एनजीटी वगैरह जो डिफरेंट इन्वायरमेंटल कंसर्न जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उसने कहा कि नहीं यहाँ माइग्रेटरी बर्ड्स वगैरह आते हैं तो ये सही नहीं है, ये अलाउ नहीं होना चाहिए। तो let us see what happens, लेकिन आपको ये जानना चाहिए क्योंकि यूपीएससी ऐसे क्वेश्चंस पूछती है। नेक्स्ट है IUCN status of sloth bear is, तो IUCN status of sloth bear जो है काला रीछ या आलसी भालू जिसको कहते हैं वो वल्नरेबल है यानी असुरक्षित है। ये इस वजह से चर्चा में था कि अभी दो जो स्लॉथ बियर हैं वो नंदन कानन, नंदन कानन जू जो है आपका उड़ीसा में है यानी कि भुवनेश्वर में, तो वहाँ जो है दो बल दो ये स्लॉथ बियर हैं उनका डेथ हो गया, तो इस वजह से ये चर्चा में है, तो आपको जानना चाहिए। तो ए नेक्स्ट है consider the following statements, bamboo is the tallest grass in the world. हाँ, बम्बू जो है ग्रास की श्रेणी में आता है और ये दुनिया का टॉलेस्ट ग्रास है, यानी कि पौधा इसको कह सकते हो ग्रास के श्रेणी में जो आता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। Its shoots contain 17 amino acids out of which 8 are useful for human beings, ये भी स्टेटमेंट सही है, तो इसका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है Kodaikanal is famous hill station in which state, तो ये आपका तमिलनाडु में है। ये art and culture point of view से भी इंपॉर्टेंट था और ऑलरेडी जो वहाँ का जो तालाब है, एक लेक अच्छा खासा बड़ा जो है, वो झील जो है वो आपका जो पारा से यानी कि मरकरी कंटामिनेशन हो गया था, तो इसका डी हो जाएगा। नेक्स्ट है Uh, consider the following statements. British Queen recently stripped the Order of British Empire to Harvey Weinstein, uh, which was uh, given him in 2004. हाँ सही है। तो ये 2004 में उन्हें जो है कि British Empire Order of British Empire दिया गया था, one of the highest award, और उसको जो अभी उसे ले लिया गया क्योंकि ये इनको जो सेक्सुअल असॉल्ट केस में 23 इयर्स का टू वुमेन के साथ सेक्सुअल असॉल्ट के लिए इनको 23 इयर्स का इम्प्रिजनमेंट दिया गया, तो इस वजह से जो अवार्ड दिया गया था उसे वापस ले लिया गया, तो इसका सी होगा। इस टेन क्वेश्चंस के आंसर की यहाँ दिए हुए हैं और इसका पीडीएफ जो है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। Okay, thank you.